नमामि धन्वंतराय नमः। Hello guys, AYURGANGE welcome you. So आज अपने AYURGANGE चैनल के माध्यम से जो हम पढ़ेंगे वो हम चरक उत्तरार्ध जो हमारा है उसका अध्याय नंबर फर्स्ट चिकित्सा अध्याय का हम पढ़ेंगे, जिसका नाम है रसायन अध्याय। तो देखिए रसायन अध्याय हमारा चार पादों में विभक्त है। प्रत्येक पाद की एक अपनी एक विशेषता है, तो हम प्रत्येक पाद को पढ़ेंगे, पर प्रत्येक पाद में जो विशेष है उसे ही पढ़ेंगे। सारा अध्याय तो हम भी कवर नहीं कर पाएंगे क्योंकि बहुत विस्तृत अध्याय है, पर जो मेन टॉपिक्स हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से उनको हम कवर करेंगे। तो आइए प्रथम जो पाद है उसका प्रकरण का स्टार्ट करते हैं। तो देखिए प्रथम जो प्रकरण है वो भेषज प्रकरण है, ठीक है। तो इसके पर्याय हैं, तो इसका श्लोक आप देख पा रहे हैं। देखिए चिकित्सितं व्याधिहरं पथ्यं साधनमौषधं प्रायश्चितं प्रशमनं प्रकृति स्थापनं हितम। तो ये जो हमारे पर्याय हैं सारे के सारे, चिकित्सित, व्याधिहर, पथ्य, साधनम, औषध, प्रायश्चितम, प्रशमन, प्रकृति स्थापनम, हित, तो ये सभी के सभी भेषज के पर्याय बताए गए हैं, ठीक है, जिनसे हमें रिलीफ मिले, चिकित्सक जो होता है उसके पर्याय बताए गए हैं। तो इसके उद्देश्य क्या बताए गए हैं, देखिए भेषज के दो उद्देश्य बताए गए हैं। स्वस्थ पुरुष के उत्तम भाव को बढ़ाने वाला होता है, जो स्वस्थ होता है उसका स्वस्थ ही रहे, और रोगी के रोग को दूर करने वाला होता है। आतरस्य रोगनुत, रोगनुत बोला गया है इसको। अभेषज में बोला गया है जो हमारे भेषज के विपरीत होता है। विपरीत में आप देख पा रहे हैं जो स्वस्थ पुरुष के उत्तम भाव को ना बढ़ाने वाला हो, रोगी के रोग को दूर ना करने वाला हो, वो हमारा अभेषज है। जो हमारे रक्त आदि जो हमारी धातुएं हैं उनको क्या करे, दो दूषित करे, वो भी अभेषज है। तो इसमें देखिए दो प्रकार के हैं, बाधन और सानुबाधन। तो बाधन वो होते हैं जो तत्काल उपद्रव, तत्काल जो हमारे क्या करते हैं उपद्रव क्रिएट करते हैं, और सानुबाधन होते हैं काल, मतलब थोड़े समय के बाद अनुबाधन जो होते हैं, सानुबाधन वो थोड़े समय के बाद उपद्रव को क्रिएट करते हैं। तो इसमें जो बाधन है उसको आप एक्यूट कह सकते हैं और सानुबाधन को क्रोनिक कह सकते हैं, चिरकालीन कह सकते हैं। तो अब देखिए आगे इसी क्रम में चलते हुए रसायन को देखते हैं हम क्या है। तो रसायन देखिए स्वस्थ व्यक्ति जो हमारा होता है उसमें ओज या प्रशस्त भाव को बढ़ाने वाला होता है, ठीक है, वृक्ष होता है, इसे ही रसायन और वाजीकरण कहा जाता है। ये रोगों को शांत करते हैं। अब रसायन की गुण की बात करें तो श्लोक आप देख पा रहे हैं, दीर्घमायु स्मृतिम मेधाम आरोग्यम तरुणम वया प्रभावन सुरोदार्यम देहि इंद्रिय बलम परम वाक्य सिद्धिं प्रणीतिं कांतिं लभते न रसायनात् लाभोपायो हि सस्तानां रसादीनां रसायनम। तो मतलब क्या है इसका अर्थात क्या मतलब है, दीर्घायु प्रदान करने वाला होता है, स्मरण शक्ति, मेधा, आरोग्य, तरुणावस्था, प्रमावरण, स्वर, देह, इंद्रिय, वाक सिद्धि, प्रणीति, कांति, इन सबको उत्तम करने वाला होता है। कौन? हमारा रसायन। तो ये हमने रसायन के गुण पढ़े। अब देखिए आगे इसी क्रम में हम चलते हैं तो हम देखेंगे अपना वाजीकरण। तो देखो जो पुत्र या संतान करने वाला हो, ठीक है, मैथुन विषयक हर्ष, मैथुन के प्रति हर्ष उत्पन्न करने वाला हो, धातु की पुष्टि करने वाला हो, वृद्धावस्था में भी शुक्र का क्षय नहीं होने देता हो, ठीक है, यश श्री बल की पुष्टि करने वाला हो, वो सब क्या कहलाता है, हमारा वाजीकरण कहलाता है। ये पांचों पॉइंट अंदर आते हैं वाजीकरण के। ये पांचों पॉइंट मिलकर क्या बनाते हैं, वाजीकरण की परिभाषा को बनाते हैं, ठीक है। अब इसके बाद देखिए वाजीकरण की परिभाषा हुई।
वाजीकरण का एक अलग अध्याय है, सेकंड अध्याय। अभी हम रसायन की बात करेंगे मुख्यतः। तो रसायन प्रयोग में देखिए इसका जो प्रयोग बताया गया है दो प्रकार का, कुटी प्रावेशिक और वात तपिक। तो जो कुटी प्रवावेशिक है उसमें आप कुआ याद रख लीजिए, मतलब तो कुआ से आप कु से आप कुटी प्रावेशिक और वा से वात तपिक याद रख लेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम कुटी प्रावेशिक की ही बात करेंगे। तो कुटी प्रावेशिक आपको नाम से ही पता लग रहा है कुटी, तो कुटी का निर्माण इसमें होगा तो उसके पहले स्थान देखना होगा, ज़मीन देखनी होगी कैसी होनी चाहिए। तो पुण्य करने वाले राजा, वैद्य, ब्राह्मण का वहाँ पर निवास होना चाहिए, आवश्यक सामग्रियों से लैस होना चाहिए, मतलब होना चाहिए वहाँ पर, भय रहित स्थान होना चाहिए वो जो भी है, किसी प्रकार के जानवर इत्यादि का वहाँ पर भय नहीं होना चाहिए। अब वहाँ बात करते हैं दिशा, तो देखिए जो दिशा है उस कुटी की पूर्व या उत्तर की दिशा होनी चाहिए। कुटी त्रिगर्भा होनी चाहिए। त्रिगर्भा का मतलब एक कुटी के अंदर दूसरी कुटी, दूसरी के अंदर तीसरी कुटी, इस प्रकार तीन कुटियाँ बनी होनी चाहिए। उसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई जो है उचित होनी चाहिए कि इसमें आदमी आराम से अंदर बाहर जा सके। छोटे छोटे हवादान झरोके होने चाहिए हवा के वहाँ पर। प्रत्येक ऋतु ऋतु जो हमारी है उसके लिए सुखकर होनी चाहिए। सर्दी में जो शरद ऋतु है वहाँ पर ज़्यादा ठंड नहीं लगनी चाहिए, उसके लिए भी बचाव के लिए होनी चाहिए। और गर्मी में ज़्यादा उष्णता नहीं होनी चाहिए उसके अंदर, इस प्रकार बनी होनी चाहिए। प्रत्येक कर्म हेतु पृथक पृथक स्थान, ठीक है, नहाने हेतु अलग, शौच हेतु अलग, तो अलग अलग स्थान बना होना चाहिए। अब प्रवेश विधि देखिए कैसे किसी को उसमें प्रवेश करवाएंगे आप। तो जो सूर्य है वो उत्तरायण में होना चाहिए, शुक्ल पक्ष होना चाहिए, ग्रह व नक्षत्र उत्तम होने चाहिए, ठीक है। जो हमारा मतलब जो उसमें ग्रह प्रवेश करने वाला है उसके अंदर रज व तम दोष नहीं होने चाहिए, उनको दूर कराकर देवता ब्राह्मण की पूजा स्मरण कराकर आपको क्या करना है, उसको उसमें प्रवेश करवाना है। अब देखिए जब प्रवेश हो जाता है तो सबसे पहले उसमें जाकर उसका क्या करते हैं, शोधन करते हैं रसायन का प्रयोग करने से पहले। तो शोधन, वमन, विरेचन, बस्ती, शिरो विरेचन इत्यादि से क्या करेंगे, उसको शोधन करेंगे, उसको कष्ट रहित बनाएंगे और बल उसका उत्तम करेंगे। अब उस पश्चात अगर सेदु जो शोधन आपको कराना है तो उसके लिए आपको औषध कौन कौन सी यूज़ करनी है। तो देखिए इसमें हरी जी लव हर आम, तो हरी जी जो है उनको पसंद है, वो प्यार करते हैं हर एक आम को। तो देखिए हरी से आपका हरिद्रा, जी से आपका गुड़ हो गया, लव से आपका लवण, वा से लव में आपका वार है तो लव वा से आपका वच हो गया, हर से हर्रे का चूर्ण हो गया, आम से आमलकी। इन सब का आपको चूर्ण बनाकर स्नेहन और स्वेदन करना है उस रोगी का, ठीक है। उसके बाद हरितकी का बोला गया है इसमें गुण, रोगाधिकार और अयोग्य, हालांकि द्रव्य गुण पढ़ा है पर यहाँ फिर से पढ़ते हैं। तो देखिए गुण में पंचरस होते हैं, इसमें लवण वर्जित होता है, उष्णवीर्य होती है, अनुलोमक होती है, लघु दीपन और पाचन काम में करती है, पुष्टिकारक होती है, वह स्थापक होती है। उसके बाद इसका रोगाधिकार कुष्ठ, गुल्म, अर्श, पांडु, अनाह, प्लीहा, नूतन उदर रोग, सुअरभेद, मदात्य, नपुंसकता और वमन रोग, ये इसके रोगाधिकार बताए गए हैं। इसमें अयोग्य कौन कौन है? अर्जिन, रुक्षणपान करने वाला, कृषित, मद्यपान करने वाला, क्षुधायुक्त। ये मद्यपान जो है अति मद्यपान करने वाला है। तो ये सभी के सभी जो इसमें बताए गए हैं वो अयोग्य बताए गए हैं। तो हरितकी का हमने यहाँ पर गुण, रोगाधिकार और अयोग्य पढ़े हैं। अब आगे की स्लाइड में हम देखिए हरितकी तथा आमलकी का एक कंक्लूजन दिया हुआ है कि दोनों के जो है सेम क्या है इसमें। तो देखिए हरितकी और आमलकी के गुण, रोगाधिकार और अयोग्य सब कुछ सेम होता है, ठीक है। बस इसके गुण में वीर्य इसका चेंज होता है। जो हमारी हरितकी होती है वह उष्ण वीर्य होती है, पर जो हमारा आमल हो, की होता है, जो हमारा आंवला होता है वो शीत वीर्य होता है, ठीक है। Rest of all are same. तो इसका बाकी जो है गुण, रोगाधिकार, अयोग्य सब कुछ सेम होता है।
उसके बाद इसमें ब्रह्म रसायन के बारे में बताया गया है, दो ब्रह्म रसायन बताए गए हैं, उसमें से प्रथम ब्रह्म रसायन जो है वो बहुत मुख्य भूमिका रखता है, इसलिए हम प्रथम की ही बात करेंगे यहाँ पर। तो प्रथम ब्रह्म रसायन में देखिए जो द्रव्य है उसमें क्या लिया जा रहा है, तो पांच पंचमूल लिए जा रहे हैं। कौन कौन से? लघु, व्रत, पुनर्वा पुनर्वादी पंचमूल और उसके पश्चात दीर्घजीवनी और तृण पंचमूल ये लिए जाते हैं। और इसके बाद इसमें क्या करना है, प्रत्येक जो पांच पंचमूल लिए हैं आपने उसमें से प्रत्येक पंचमूल में, जैसे कि एक पंचमूल में पांच द्रव्य होते हैं, प्रत्येक द्रव्य को आपको दो दो लेना है, ठीक है, दो दो पल लेना है। दो दो पल लेने का मतलब हो गया एक पंचमूल को आप दस पल लेंगे, तो इस प्रकार आप पाँच पंचमूल लेंगे तो फाइव इंटू टेन करेंगे तो पचास पल आपको जो है औषध लेनी है। उसमें आपको क्या मिलाना है, हरित की एक हज़ार और नए आंवले तीन हज़ार। आगे देखते हैं इसकी विधि। तो विधि में देखिए आप औषध लेनी है आपको, जो हमने द्रव्य बताए हैं, पंच पंचमूल लेना है आपको, उसमें क्या करना है, उनका दस गुना जल डाल देना है, ठीक है। पचास पल आपने वो लिया था तो पचास इंटू दस, पाँच सौ जल, पाँच सौ लीटर जो आपका रहेगा, पाँच सौ पल वो जल रहेगा, उसका क्या करना है, क्वाथ कर लेना है। जब क्वाथ एक बाई एक बटे दस रह जाए, जल रह जाए वहाँ पर, तब आपको क्या करना है, वो हरित की और आंवला जो आपने लिए थे एक हज़ार और तीन हज़ार, उनको क्या करना है, उनकी गुठलियाँ निकाल देनी है, अस्थि रहित कर देना है और इसमें मिला देना है, ठीक है। तो आप उसको मिला देंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, एक एक ट्रिक आपको याद करनी होगी, चंदन ला हरि का मंडवा सा नाग, तो मतलब चंदन को कहा जा रहा है कि जो हरि का मंडवा नाग है उसको लेकर आओ। इसका डिकोडेशन देखिए, ला चंदन ला, तो चंदन ला से लाल से आप याद रखिए लाल चंदन, ला से एला हो गया, हरी से हरिद्रा, मंडवा, मंडवा से मंड से हो गया मंडूक पर्णी, वा से आपका वायुविडंग, नाग से नागकेशर, इन सबको मिलाना है, उसमें घृत और मधु मिलानी है और उसको सेवन हेतु दे देना है, ठीक है। अब इसके पश्चात अगर आपको इसको संग्रह करना हो, ठीक है, इसको सेवन कब करना है, मात्रा कितनी होनी चाहिए, तो नेक्स्ट पेपर में आप वही देखेंगे, नेक्स्ट नोट्स में देखिए संग्रह इसका जो बताया गया है वो घृत भावित पात्र, जो घृत भावित पात्र होगा, वो जो पात्र है उसके अंदर आप घृत का लेप करेंगे, उसमें आप इसको संग्रह कर सकते हैं। उसके पश्चात सेवन इसका भोजन के पूर्व आप ले सकते हैं इसको। मात्रा इसकी ईजिली डाइजेस्टिव, मतलब जितनी मात्रा आप ईजिली आराम से पचा सकें उतनी मात्रा आप इसकी ले सकते हैं। उसके बाद लाभ इसका देखें तो रोग रहित करता है, ये दीर्घायु प्रदान करेगा, महाबलवान बनाता है, सुंदर कांति वाला बनाता है, पर्वत सम दृढ़ बनाता है बंदे को, ठीक है, उस बंदे को पर्वत सम दृढ़ बना देगा। अब देखिए च्यवनप्राश के इसमें विधि भी है, वो हमने हमने अपने रसायन जो हमने रसशास्त्र पढ़ा था वहाँ पर हमने पढ़ लिया, तो रसायन प्रकरण में हम नहीं पढ़ेंगे, हम इसके गुण पढ़ सकते हैं, श्रुति पढ़ सकते हैं। तो देखिए किस किस में इसके गुण होते हैं। काशर होता है विशेषतः, फलश्रुति इसकी पढ़ रहे हैं। छत इसमें देखिए, अगर छत के द्वारा किसी को छीन हो गया है या कोई व्रत हो गया है तो उसको क्या करता है, उत्तम करता है, धातु की पुष्टि करेगा, स्वर भेद को उत्तम करेगा, हृदय रोग को अच्छा कर सकता है, तृष्णा रोग, त्रिदोष हितकर होता है, वात का अनुलोमन करता है। ये सभी च्यवनप्राश के गुण हैं। च्यवनप्राश हम इसलिए नहीं पढ़ रहे हैं क्योंकि हमने रसायन रसशास्त्र में पढ़ लिया है पहले से ही। अब देखिए भल्लातक रसायन, मुख्य द्वितीय पाद हम बात करें, द्वितीय पाद में भल्लातक रसायन बताया गया है, प्रथम पाद हमने खत्म किया।
अब देखिए इसमें क्षीर भल्ला तक क्षीर क्षीर को बोला गया है सबसे पहले। तो भल्ला तक के जो फल होते हैं वो रोग रहित रोग रहित का मतलब किसी भी प्रकार से जब तोड़े जाएँ तो किसी भी प्रकार से उन पर इस तरह से नहीं प्रहार करा गया हो जिससे कि उसका फल में कोई दुष्टि हुई हो, उसके फल कृमिनाशक नहीं होने, कृमि से नष्ट किए भी नहीं होने चाहिए, ठीक है, मतलब शुद्ध होने चाहिए, अच्छे फल होने चाहिए, स्वच्छ। तो पूर्ण रस वीर्य वर्धमान होना चाहिए उनके अंतर्गत। अगर वो किसी प्रकार से दुष्ट नहीं होंगे, रोग से रहित होंगे तो उसमें ये सब कुछ वर्धमान रहेगा, ऐसा फल आपको लेना है। फिर फल की जो उपमा दी गई है उसमें पक्के जामुन के काले फल के समान दी गई है, पीजी के लिए इंपॉर्टेंट है ये भल्ला तक फल की जो उपमा है काले जामुन के समान दी गई है। तो इसे कब ग्रहण करना है आपको, ज्येष्ठ और आषाढ़ मास में आपको इसको लेना है। उसके बाद जो उड़द में रख देते हैं, जैसे कच्चा केला हम रख देते हैं कई बार अनाज में कि पक जाएगा, उसी प्रकार इसको जो उड़द में रख देना है चार माह के लिए। उसके बाद इसको संस्कार कर प्रयोग करना है, ठीक है, इसका संस्कार करना है, उसके बाद प्रयोग करना है। तो अब देखिए इसमें बनाएंगे कैसे इसको क्षीर को, तो दस फल लेने हैं आपको, उसका आठ गुना जल लेना है, उसे मृदु आंच पे पकाना है, मतलब लो फ्लेम पे पकाना है। जब एक बटे आठ शेष रहने पर दूध मिला देना है उसमें, तो दूध मिला रहे हैं तो उससे क्या होगा, क्षीर तैयार हो जाएगा। तो वही क्या होता है, हमारा भल्ला तक क्षीर होता है। अब देखिए सेवन की बात करें तो सेवन में देखिए, सेवन करने में पूर्व मुख में घृत का लेप, ठीक है, तीक्ष्ण तीक्ष्ण होता है हमारा जो भल्ला तक होता है, तो उससे पहले ही जिससे कोटिंग हमारे अंदर के जो पैलेट्स हैं उनको ना ये क्या करे, दिक्कत ना पहुंचाए किसी प्रकार की, इसलिए वहाँ पर क्या करते हैं, घृत का लेप कर देते हैं। और उसके बाद इसको सेवन कैसे करना है, देखिए प्रथम दिन में आपको दस भिलावा से स्टार्ट करना है, ठीक है, फिर एक एक भिलावा आपको बढ़ाते चले जाना है तीस भिलावा तक, तो ट्वेंटी फर्स्ट डे पर आपके तीस भिलावा हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, फिर आपने जैसे एक एक बढ़ाया तो उसके बाद एक एक घटाते चले जाना है, तो फोर्टी फर्स्ट डे पर आपको दस भिलावे तक वापस आना है, तो फोर्टी वन डे पर आपके दस भिलावा पुराने मतलब जो पुनः प्राप्त हो जाते हैं दोबारा से उसी मात्रा पर आपको आ जाना है। तो इसके जो टोटल भिलावा यूज़ किए जा रहे हैं वो हमारे हैं एक हज़ार भिलावा, एक हज़ार मात्रा में आप यहाँ पर भल्ला तक यूज़ करिए जा रहे हैं। अब देखिए छोद्र, छोद्र इसका कैसे बनाएंगे आप, तो एक भिलावे को छोटे छोटे टुकड़े करके आपको पिष्ट स्वेदन घड़े में रख देना है। एक काम तो आपका यहाँ ख़त्म होता है, ठीक है। दूसरे घड़े में आपको क्या करना है, उसको घृत से भावित करना है, उस पर घृत का लेप करना है और उसको ज़मीन में गाड़ देना है उसकी गले तक का, ठीक है, ऊपर का अपर पार्ट तक गाड़ देना है। अब पतला घड़ा उसके ऊपर रखकर उसके ऊपर आपको आग लगा देनी है, उससे जो वाष्पित होकर हमारा जो भल्ला तक का फल है उससे जो भी निकलेगा उसको आपको इकट्ठा कर लेना है और मधु और घृत में मिलाकर दे देना चाहिए। तो वही हमारा क्या होता है, छोद्र होता है, ठीक है, एक तरीके का स्वेदन करके जो भी निकलता है वो हमारा छोद्र है, निर्यास जो एक तरीके से हम उसका निकालने की कोशिश कर रहे हैं। उसके बाद देखिए तैल की बात हम करें तो छोद्र जो हमने बनाया है उसमें आप अगर मुलेठी और गोदुग्ध मिला देंगे और उसको सौ बार उसमें भावित करेंगे, पकाया जाएगा छोद्र को, तो वो हमारा भल्ला तक तेल बन जाता है, ठीक है। अब इसके बाद इसके योग देखें तो इसके दस योग बताए गए हैं, सर्पी, क्षीर, गुड़, छोद्र, तैल, यूष, पलल, लवण, सत्तू, तर्पण। इसकी ट्रिक नीचे देख पा रहे हैं, साक्षी त्यागी सतपल। तो जो साक्षी त्यागी है वो सौ पल वाली है। तो देखिए सा से आपका सर्पी, छी से आपका क्षीर और इसी छा से इस अक्षय से आपका छोद्र बनेगा, ठीक है। और फिर तय जो इसमें त्यागी वाला आ रहा है तैल ले लेंगे उससे, या से यूष लेंगे, गा से गुड़ लेंगे, शाह से आप जो हमारा लेंगे सत्तू आ जाएगा इसमें एक, ता से तर्पण आ जाएगा, पा से आपका पलल हो जाएगा, पल इस आता में आ रहा है पलल, ठीक है। तो इस प्रकार, और ला से लवण, तो इस प्रकार ये सारे के सारे जो इसकी कल्पना है उसके योग बताए गए हैं वो दस होते हैं। इन दस रूप में आप भल्लातक का प्रयोग कर सकते हैं। ये दस मुख्य हैं, इसमें हमने तीन पढ़े हैं, क्षीर पढ़ा है, क्षौद्र पढ़ा है, तैल पढ़ा है, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें इनके गुण की, तो देखिए जो हमारा भल्लातक होता है तीक्ष्ण गुण का होता है, अगर मात, अमात्रा में प्रयोग किया जाए, ठीक है, उसको मात्रावत ना लिया जाए तो वो बहुत ज़्यादा तीक्ष्ण होता है, क्षति कर सकता है, पर अगर उसे मात्रावत तरीके से लिया जाए तो वो अमृत के समान काम करेगा। कफज रोग का शत्रु कहा जाता है भल्लातक को, कफज रोग का शत्रु कहा जाता है। और कफज रोग को शांत कर कर मेदा और अग्नि को क्या करेगा, बढ़ा देगा, ठीक है। तो इस प्रकार ये जो है इसके भल्लातक के गुण हैं। अब हम यहाँ से अपना तृतीय पाद स्टार्ट करेंगे। तृतीय पाद में जो मुख्य हमारा बताया गया है वो हमारा मेध्य रसायन बताया गया है। तो उसे स्टार्ट करने से पहले देखिए श्लोक पर आप देख पा रहे हैं श्लोक, मंडूक पर्ण्या स्वरसा प्रयोज्या क्षीरेण यष्टिः मधुकस्य चूर्णं रसो गुडुच्यास्तु समूलपुष्प्या कल्का प्रयोज्या खलु शङ्खपुष्प्या आयु प्रदान्या मनाशनानि बलाग्निवर्णावर्ध्वानि मेध्यानि चेतानि रसायनानि मेध्या विशेषेण चाशङ्खपुष्पी मेध्या विशेषेण चाशङ्खपुष्पी। ये अब इसी जो श्लोक है इसकी देखते हैं इसका क्या अर्थ है। तो देखिए इसमें चार प्रकार के मेध्य रसायन बताए गए हैं, मंडलेटी चूर्ण को दूध के साथ में, कुरुच का स्वरस और मूल फल शंखपुष्पी। इसमें मधु का दिया जाता है क्योंकि मधु जो है योगवाही होता है, वो किसी चीज़ को संस्कारित नहीं करता, उनके साथ मिल जाता है पर उनके गुणों में चेंज नहीं करता, इसलिए इसको योगवाही कहा गया है मधु के साथ। और जो मंडूक होता है वो बहुत ज़्यादा कड़वा होता है, स्वादु नहीं होता, तो उसको मधु के साथ मिलाकर स्वादु बनाया जाता है, इसलिए उसको ग्रहण कर सकते हैं। तो इसके गुण देखिए, आयुष्य, रोगहर और अग्निवर्ण ज्वर में बहुत ज़्यादा लाभदायक होता है, ये अग्नि को बढ़ाता है, वर्ण और को अच्छा करता है, ज्वर के लिए लाभदायक है। अब बात करते हैं पिपली रसायन की। तो देखिए पिपली रसायन की बात करने में पिपली को जो आपको लेना है एक वर्ष तक अगर आप सेवन करेंगे, पाँच सात आठ या दस पिपली का कपड़ चून चून का आप सेवन कर सकते हैं मधु और घी के साथ मिलाकर एक वर्ष तक। उसके बाद तीन तीन पिपली का इसमें सेवन जो बताया गया है उसमें देखिए आप तीन तीन पिपली आपको लेनी है तो प्रातःकाल भोजन के पूर्व और भोजन के पश्चात आप उसको ले सकते हैं, डेली उत्तम होती हैं। उसके बाद पिपली को आप पलाश के क्षार और गोघृत में वर्जित कर कर उसका क्या करना है, आपको चूर्ण बना लेना है। चूर्ण बनाने के साथ मधु और घी के साथ आप उसको लेंगे तो वह भी बहुत ज़्यादा उत्तम होती है, ठीक है। उसके बाद आप देखिए इसके लिए योग्य कौन कौन होते हैं, कौन इसको ग्रहण कर सकते हैं। तो कास, क्षय, शोष, श्वास, हिक्का, ग्रहणी, पीनस इत्यादि रोगों से जो ग्रस्त होंगे वो इसको ईजिली ले सकते हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक होती है पिपली का जो सेवन है, पिपली रसायन का सेवन इन रोग अधिकार में बहुत ज़्यादा काम करेगा। अब देखिए पिपली रसायन की बात करी है, अब पिपली वर्धमान रसायन इसका जो हमारा सेवन काल है उसकी हम बात करेंगे कैसे कैसे हम उसका सेवन करना है। तो देखिए फर्स्ट डे पे आपको दस पिपली लेनी है गो दूध के साथ में, ठीक है, गो दूध के साथ लेनी है और उसको दस दस पिपली आपको बढ़ा देनी है। तो टेंथ डे पर उसको हंड्रेड पिपलियाँ हो जाएगी। फिर टेंथ डे के बाद उसको क्या करना है, वापस दस पिपली पे पहुँचाना है, तो माइनस टेन टेन कर कर आप उसको ट्वेंटी डे पर टेन पिपली पर आ जाएंगे। तो आप इसलिए यहाँ पर भी एक हज़ार, जैसे वहाँ पर भल्ला तक का सेवन हो पा रहा था, यहाँ पर एक हज़ार पिपली का आप सेवन कर पाएंगे। तो ये पिपली का वर्धमान रसायन बताया गया है। पिपली का सेवन काल अच्छा होना चाहिए। उसी वही कहा जाता है ना, एक जो औषध है उत्तम मात्रा में लोगे तो औषध का काम करेगी और अति मात्रा में लोगे तो विष का काम करेगी। तो उत्तम मात्रा हेतु ये काल बताया गया। बल देखिए, अगर बलवान व्यक्ति कोई है और मध्यम और हीन बल वाला है तो देखिए बलवान व्यक्ति को दस पिपली, मध्यम को छः और हीन को तीन पिपलियाँ यूज़ करनी चाहिए। अब देखिए इसमें कैसे यूज़ करेगा, तो पिपली जो बलवान है वो तो पीस कर उसका कल्क बनाकर यूज़ कर सकता है, मध्यम जो है वो क्वाथ और हीन बल वाला चूर्ण यूज़ करेगा पिपली का, ठीक है। अब इसमें बालक मातहीन, बालक मातहीन, बाल से बलवान हो जाएगा आपका, और का बालक कल्क से कल्क याद कर लेंगे आप इससे, मात से मात से मध्यम हो जाएगा, था से आप क्या करेंगे क्वाथ आ रहा है लास्ट में, ठीक है, हीन से ही से हीन और ना से चूर्ण, ठीक है, इस प्रकार याद हो जाएगा। अब देखिए इसी क्रम में आगे चलते हुए बहुत इंपॉर्टेंट है त्रिफला रसायन। त्रिफला रसायन में देखिए चार प्रकार के बताए गए हैं त्रिफला रसायन। तो देखिए भोजन पचने पर एक हरड़ का प्रयोग करना है आपको, प्रथम त्रिफला रसायन की हम बात कर रहे हैं। तो भोजन पचने पर एक हरड़ लेनी है आपको, भोजन के पूर्व कितनी लेनी है, दो बहेड़ा लेना है आपको। तीन होते हैं ना हमारे, हरित की, विभित की और हमारी अम्ल की। तो पहले आपको हरित की लेनी है भोजन पचने पर, उसके बाद भोजन के पूर्व आपको दो विभित की लेनी है, भोजन के बाद भोजन खाने के पश्चात आपको क्या लेना है, चार आम्ल की लेनी है मधु और घी के साथ मिलाकर। इसका सेवन काल एक वर्ष तक का बताया गया है। अब देखिए द्वितीय रसायन क्या बताया गया है, त्रिफला का कल्क बनाना है आपको और कोई नया लोहे का जो पात्र होगा उस पर आपको उसका लेप कर देना है, उसको रात्रि के लिए छोड़ देना है। सुबह को उठकर उसको आपको जो लेप आपने किया था उसकी खुरच निकालनी है और उसको आप क्या करना है, आपको मधु और जल में मिलाकर शरबत बनाना है इसका। उस शरबत को आपको एक वर्ष तक पीना है, ठीक है। तृतीय में क्या बताया है, देखिए इसके लिए एक ट्रिक है, पहले मधु मिश्रा घृत पी वंश हेतु। तो मधु मिश्रा को कहा जा रहा है अगर तुम्हें बच्चा चाहिए तो उसके लिए आप घृत पियो। तो देखिए मधु से मधुक और मधु आ जाएगा, ठीक है, मिश्रा से मिश्री हो जाएगा, घृत से घृत आ जाएगा, पी से पिपली और वंश से वंशलोचन। इन सबको क्या करना है आपको त्रिफला में मिलाकर एक वर्ष तक पीना, यूज़ करना है। उसके पश्चात चतुर्थ जो हमारी बात करते हैं तो देखिए चतुर्थ में सारी भस्में जितनी भी धातुएं उतनी सब भस्में लेंगे, सोना आदि इत्यादि की, वच लेंगे, मधुघृत लेंगे, पिपली, लवण इत्यादि को त्रिफला के साथ मिलाकर आपको सेवन करना है एक वर्ष तक। ये सब कुछ उत्तरदायी होते हैं त्रिफला रसायन में। अब देखिए त्रिफला रसायन ख़त्म किया। त्रिफला रसायन के बाद अगर हम बात करें तो शिलाजतु रसायन हमारा स्टार्ट होता है, ठीक है। तो शिलाजतु रसायन में देखिए आप उत्पत्ति इसकी कैसे बताई गई है। तो जो स्वर्ण आदि गिरी धातुएं हमारी होती हैं, पर्वत जो हमारे होते हैं, उनसे क्या होता है, सूर्य के संताप, सूर्य का जो संताप है, सूर्य की किरणें जो पड़ती हैं उनसे जो पिघल कर लाक्षा सम चिकना स्राव निकलता है उसको क्या कहा जाता है, शिलाजीत कहा जाता है। अब शिलाजीत में चार प्रकार की बताई हैं, स्वर्ण, रजत, ताम्र और लोह। तो देखिए इनके आगे वी पी, वी के पी ये सब लिखा है, तो इनके दोष लिखे हैं। स्वर्ण जो होता है वातपित्त हितकर होता है, रजत जो होता है कफपित्त हितकर होता है, ताम्र जो होता है कफ हितकर होता है, लोह जो होता है त्रिदोष हितकर होता है।
और इसके बाद इसके वर्ण देखिए, रक्ताभ, श्वेत, मोरकंठ समान, कृष्णाभ गुगलू। आप रक्ताभ याद कर सकते हैं, जब गोल्ड को गर्म किया जाता है तो वो रक्त के समान हो जाता है। रजत को आप याद कर सकते हैं, श्वेत ही होता है, मोरकंठ के समान ताम्र होता है, कृष्णाभ गुग्गुल के समान लोह होता है। तो कृष्ण जो हमारा लोहा है तो थोड़ा काला ही होता है, तो कृष्णाभ गुग्गुल के आप समान देख सकते हैं। इसके बाद रस देखिए, मधुर तिक्त होता है, कटु होता है, तिक्त और तिक्त लवण, ये इनके रस हैं। वीर्य आप इसका देखिए तो शीत शीत उष्ण शीत इनके वीर्य हैं। विपाक इनके देखिए कटु स्वादु कटु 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 विपाक मुख्यतः है सभी का। उसके बाद गंध की बात करें तो गौमूत्र के समान इसमें गंध होती है। अब देखिए इन चारों में से लोह जो ताम लोह जो शिलाजतु जो है इसको बहुत उत्तम बताया गया है। क्यों? क्योंकि वो त्रिदोष शामक होता है। बाकी सब एक एक दोष का या दो दो दोष का कर रहे हैं, पर ये त्रिदोष शामक होता है, इसलिए उसको सबसे श्रेष्ठ बताया गया है सभी योगों में। अब देखिए आगे बात करते हैं पथ्य किन के लिए, तो गुरु और विधायी अन्न का जो सेवन करते हैं उनके लिए यह पथ्य बताया गया है। घोलने योग्य द्रव्य, तो दूध, शुक्त, मांसरस, यूष, जल, गौमूत्र, इसमें आप घोल कर इसको पी सकते हैं, सेवन कर सकते हैं शिलाजतु का। अब महत्व देखिए, सभी रोगों हेतु जो होता है उत्तम होता है, अति महत्वपूर्ण योग बताया गया है, बल हेतु महत्वपूर्ण होता है। तो ये सब इसके हम शिलाजतु रसायन की बात की है हमने। तो यहाँ पर आकर हमारा ये चैप्टर जो है तृतीय पाद खत्म हो जाता है। जो हमने इंपॉर्टेंट है वो सब कुछ कवर किया है इसमें। अभी जो फर्दर हम एक आगे वीडियो डालेंगे उसमें हम आचार रसायन की चतुर्थ पाद में जो वर्णन है आचार रसायन की बात करेंगे। आचार रसायन को हम थोड़ा तोड़ के कोशिश करेंगे आपको समझाने की पूरा का पूरा, क्योंकि देखिए यही वीडियो काफ़ी लंबी जा रही है, तो इसलिए नेक्स्ट वीडियो में कवर करने की कोशिश करेंगे आचार रसायन को। कल शायद वो पब्लिश कर दें। So thank you guys for watching the video. Please like, share and subscribe to the channel. Mention your queries in comment section. Thank you guys.